जय हिंद दोस्तों, NSG Commando kaise bane जाने इसके बारे में सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो भी जो भी कोई ऐसे कैंडिडेट हैं, चाहे चाहे बॉयज हैं, वो अगर NSG Commando में अपना नाम करना चाहते हैं, NSG Commando में जाना चाहते हैं, तो उनके लिए ये वीडियो आज बहुत खास होने वाला है, क्योंकि ये वीडियो ऐसा नहीं है कि आप दो मिनट देखेंगे और समझ जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप सही में अगर NSG Commando बनना चाहते हैं तो आपको वीडियो अच्छे से देखना होगा, थोड़ा टाइम दे के देखना होगा, ताकि आप इसके बारे में अच्छे से जान सके। दोस्तों, इसी प्रकार का वीडियो जो मैं हमेशा आप लोग के लिए बनाता रहूं, तो प्लीज इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिएगा, ताकि मैं इस प्रकार का जो बहुत ही खास वीडियो होता है मैं आप लोग के लिए बनाऊं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि NSG Commando की तैयारी के बारे में सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे कि आपको एक आर्टिकल के द्वारा मैं बताना चाहता हूँ कि NSG Commando के रूप में न केवल करियर सेट किया जाता है कि बहुत ज्यादा इसमें आपको बेनिफिट्स भी मिलता है। जैसे कि आपको इसका जो मंथली होता है, चाहे मतलब आपको जो पेंशन मिलता है, आपको जो सैलरी मिलता है इसके बारे में, तो इसमें आपको जो पेमेंट मिलता है सैलरी, वो आपको सत्तर हजार महीने से लेकर दो लाख रुपए तक की इसकी सैलरी होती है। उसके पावर तो जो होता है आपके पास वो तो होता ही है, ठीक है। NSG Commando में आपको स्टेप बाय हम स्टेप बताएंगे कि आप इसमें तैयारी कैसे करेंगे और इसमें कैसे आप बनेंगे, ठीक है। इस NSG Commando में आपको क्या करना होता है कि आप NSG Commando के स्टार्टअप में देश की सेवा में पहले से ही होने चाहिए, मतलब कि आप किसी भी फोर्स में आपको होना पहले से, ये नहीं कि आप डायरेक्ट इसका अप्लाई करें और आपको इसमें हो जाएगा, नहीं। एनएसजी का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों ये जान लेते पहले। NSG Commando बनने की जानकारी प्राप्त करने में फुल फॉर्म के बारे में बताएंगे कि राष्ट्रीय सुरक्षा प्रहरी होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, ये सिर्फ स्पेशल जो मतलब नेता होते हैं ना उन लोगों को दिया जाता है एनएसजी के बारे में, ठीक है। और एनएसजी में भी ना दो तीन प्रकार के होते हैं। NSG Commando कितने प्रकार के होते हैं वो भी आपको क्लियर कर रहा हूं। तो ये तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहले कि स्पेशल एक्शन ग्रुप जिसका नाम है SAG, special ranger group SRG और स्पेशल कंपोजिट ग्रुप SCG, ठीक है। इसमें आपको जॉब किस प्रकार से होता है ये भी समझ लेते हैं कि इसमें योग्यता क्या होता है। तो यहाँ पे योग्यता के बारे में देखिए, NSG Commando में अगर आप नौकरी पाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जो है जन, मतलब जो होना चाहिए आपके पास नहीं मिलते, बल्कि NSG Commando की भर्ती में सेना, पुलिस या अन्य सुरक्षा बल में पहले से ही कार्यरत आप होने चाहिए, पहले से ही कर्मचारी उसके होने चाहिए, ठीक है। इसलिए यदि आपको NSG Commando में जाना होगा तो सेना, पुलिस या अन्य प्रकार के सुरक्षा बल में शामिल होना और इसके बाद ही आप इस रूप में जा सकते हैं। और इसमें अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे भी एक चीज क्लियर कर दिया गया है कि आप मिनिमम ट्वेल्थ पास होंगे तो इसमें जा सकते हैं, ठीक है। मिनिमम जो क्वालिफिकेशन की अगर बात करें तो।
यहाँ पे देखिए बेसिक जो क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए वो आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया कि आपको ट्वेल्थ पास कम से कम होना चाहिए। और इसमें क्या है कि भारतीय सेना, पुलिस या अन्य सुरक्षा बल में कार्यरत होना चाहिए, जो कि मैं बार बार ऊपर से ही आपको कह रहा हूँ। ये नहीं कि आप डायरेक्ट अप्लाई करेंगे और आपको इसमें चले जाएंगे, नहीं, ऐसा नहीं होगा। तो अगर आप अभी से ही बनना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले तो जैसे कि बीएसएफ हो गया, पुलिस लाइन में जो भी में आप जाना चाहते हैं, ठीक है, भारतीय सेना में जाना चाहते हैं, तो पहले उसमें आपको जॉब लेना होगा, ठीक है। इसके बाद ही आप इसका जो फॉर्म आता है वो आप भर सकते हैं, ठीक है। तो इससे इस प्रकार से जा सकते हैं आप। इसके बाद यहाँ पे दिया गया कि NSG Commando बनने का सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है। तो यहाँ पे दिया गया कि यहाँ पे National Security Guard commando बनने के सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में आपको बता दें तो सबसे पहले आपको भर्ती लिखित परीक्षा पास करना होगा। जो इसका एग्जाम होता है ना दोस्तों, वो आपको पास करना होता है। इसके बाद शारीरिक शिक्षा को पास करना होता है, मतलब आपका जो शारीरिक शिक्षा होता है, जो आपका ट्रेनिंग होता है, वो आपको पास करना होगा। दोस्तों इसका जो ट्रेनिंग होता है ना, इतना सिंपल ट्रेनिंग नहीं होता जो आप समझते हो, क्योंकि यहाँ बहुत बहुत जो NSG Commando है ना, इसके बारे में एक अलग ही पावर है, जो कि सिर्फ नेता जो बड़े बड़े होते हैं हमारे देश के, उन लोग को दिया जाता है NSG Commando, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे शारीरिक शिक्षा पास करने के वाले युवा को इंटरव्यू में आमंत्रित किया जाता है। मान लीजिए आप शारीरिक शिक्षा भी पास, पहले तो एग्जाम देना होगा, वो पास करना होगा, एग्जाम पास कर जाते तो फिर शारीरिक शिक्षा भी देना होगा आपको, वो अगर पास हो जाते तो उसके बाद आपको इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में अगर आप सफल होते हैं तभी आपको आगे ट्रेनिंग में भेजा जाएगा, ठीक है। इतना तो ट्रेनिंग आपको ऑलरेडी हुआ रहता है दोस्तों, मगर इसके बाद भी NSG Commando में क्या होता है कि आप जब इसका ट्राई करेंगे तो आपको एग्जाम, फिर आपको जो रनिंग होता है, ट्रेनिंग होता है, जो आपको दौड़ होता है, ठीक है, शारीरिक शिक्षा वो तो करना ही होगा, फिर इंटरव्यू होगा, इसके बाद आप इसमें आप जा सकते हैं ट्रेनिंग के लिए। NSG Commando को जो कितनी सैलरी मिलती है वो तो मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया कि आपको NSG Commando को सातवें वेतन के अनुसार वेतन दिया जाता है, ठीक है। NSG Commando को जो कि सत्तर हजार से लेकर दो लाख रुपए तक का है। NSG Commando को किन किन भत्तों का लाभ मिलता है? अगर आप दोस्तों NSG Commando में जाते हैं और किस और बन भी जाते हैं, ठीक है, तो आपको इसमें लाभ क्या मिलता है? तो आपको इसमें यात्रा भत्ता लाभ मिलता है, महंगाई भत्ते में लाभ मिलती है, कैटरिंग की सुविधा मिलती है, मुफ्त राशन मिलता है, गवर्नमेंट क्वार्टर में फ्री आपको स्टे मिलता है। उसके बाद उनके बच्चों के लिए मुफ्त शिक्षा की सुविधा दी जाती है, मेडिकल सुविधा होती है, आजीवन पेंशन होता है, कीट रख रखाव भत्ता होता है, फील्ड क्षेत्र में भत्ते होते हैं, पैराशूट वेतन होता है आपको। उसके बाद हाई एल्टीट्यूड भत्ते होते हैं, स्पेशल पावर, दो महीने की वार्षिक छुट्टी, बीस दिन का आकस्मिक अवकाश ले सकते हैं, हवाई रेल यात्रा रियायत हो गई, मतलब अगर उसमें आप रेल में जाते हैं, हवाई जाते हैं तो उसमें भी रियायत आपको छूटने में पूरा रियायत होगा आपको, ठीक है।
मुफ्त अस्पताल सुविधाएं होती है, ठीक है, कम ब्याज वाले लोन आदि आपको मिलते हैं। अगर आप NSG Commando सब में जाते हैं, कमांडो है, जैसे आप जॉब में चले गए तो ऐसे भी आपको जो लोन वगैरह भी अगर लेते हैं तो मतलब ऐसा होता है, ऐसा तो उनको ऑलरेडी इतना इनकम हो जाता है, इतना सैलरी हो जाता है कि अगर वो कुछ दिन तक काम करते हैं तो उनको पेंशन पैसा इतना बन जाता है कि वो आराम से अपना कुछ भी, अगर कोई ऐसे होते हैं जो अपना घर बनाना चाहते हैं बहुत अच्छा से, तो वो ऐसा करते हैं, लेते हैं, ठीक है, तो उसमें भी उनको छूट मिलने वाला, ठीक है। तो इस प्रकार से आप NSG Commando में जो जाना चाहते हैं तो इसके लिए मैंने बता दिया। इसके बाद NSG Commando बनने के लिए जो योग्यता है ना दोस्तों, वो क्या है कि 90 दिनों तक चलने वाली सबसे कठिन ट्रेनिंग होती है, ठीक है। इसके बाद जो ट्रेनिंग में शुरुआत में 30 से 40 फीसद फिटनेस की योग्यता होती है, जो ट्रेनिंग खत्म होते होते 80 से 90 फीसद तक हो जाती है, ठीक है। मतलब पहले तो शुरू में 30-40 परसेंट आपको फिटनेस होना चाहिए शुरू में, शुरुआत में, उसके बाद वो आपको 80-90 परसेंट तक जो भी आपका मोटापा है, दौड़ने में, रनिंग में, मतलब किसी भी प्रकार से आपको शरीर में कुछ भी तनाव, थकावट करने का कोई मौका ही नहीं देगी, ठीक है। इसके बाद National Security Guard commando की एक गोली से एक जान लेने की ट्रेनिंग दी जाती है कि आप अगर इसमें जाते हैं तो आपको एक गोली से एक जान, आपको अगर आप किसी एक गोली चलाते हैं ना तो उससे एक जान जाना चाहिए, मतलब अगर आप देश के हित के लिए चलाते हैं तो ठीक है, इस कंडीशन में। इसके बाद आपको NSG Commando को बनने के रूप में आपको डायरेक्ट चयनित या नहीं हो सकते हैं, ठीक है, जो मैं पहले ही बता दिया। आपको क्या करना पड़ता है कि भारतीय सशस्त्र बल या भारतीय पुलिस बल में अफसर के रूप में 3 साल कार्यरत होना चाहिए। मतलब जो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को भरना चाहते हैं या बनना चाहते हैं तो ये फॉर्म कब भरेंगे या कब बनेंगे, जब आप ऑलरेडी अगर बीएसएफ में, भारतीय सेना में, किसी भी सेना में अगर आप जाते हैं तभी आप बन सकते हैं। जो कि आपको इसमें सेना के बारे में भी लिखा हुआ था, मैं आपको बताना भूल गया, थोड़ा सा मैं आगे बढ़ा बढ़ गया वीडियो में। तो आपको इसमें सेना के बारे में भी लिखा होता है, इस प्रकार का जो सेना होता है ना, उसी वही सेना में जा सकता है जो कि इस प्रकार के सेना में आता है, जिसकी मैंने पहले भी आपको बता दिया कि एनएसजी में कमांडो है, जैसे कि यहाँ पे है ना, अर्ध सैनिक में CRPF, ITBP and BSF total जो है इस प्रकार से जाता है, ठीक है। किस सेना में कितने परसेंट कमांडो चुने जाते हैं ये भी समझ लीजिए कि इसमें आपको NSG Commando पाने के जो इसमें परसेंटेज है, तो आपको भारतीय सेना से पूरे तिरपन परसेंट जवानों को जो है आपको चयनित किया जाता है, जबकि अर्ध सैनिक बलों जैसे कि सीआरपीएफ, आईटीबीपी एंड बीएसएफ में से कुल सैंतालीस परसेंट जवानों को चयनित या NSG Commando के रूप में किया जाता है, ठीक है। इस प्रकार से मतलब सबसे पहले तो दोस्तों ये आपको ध्यान करना है कि अगर आपको NSG Commando बनना है तो सबसे पहले तो आप हाईएस्ट लेवल पे बीएसएफ, आईटीबीपी एंड बीएसएफ के सेना में आपको जाना होगा सबसे पहले, ठीक है। मतलब इस प्रकार का आपको लाइन में जाना होगा। इसके बाद जब आप उस लाइन में चले जाते हैं, तीन साल काम कर लेते हैं, तब जब आपको NSG Commando का कोई फॉर्म आता है, पढ़ते हैं, बढ़ते हैं, उसमें आगे जाते हैं, जो डिपार्टमेंटल का एग्जाम होगा और उसमें जो फिर ट्रेनिंग होगा, उसमें अगर आप आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के जाते हैं तब जाके आपको इस प्रकार का जॉब मिल सकता है, NSG Commando आप बन सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो में अच्छी लगी जानकारी और आपको लगे कि हाँ ये वीडियो बहुत अच्छा रहा NSG Commando बनने के लिए, इस प्रकार का जो बहुत ही जरूरी वीडियो आता है, जो नोटिफिकेशन आता है कि आप किस प्रकार से क्या चीज बन सकते हैं, क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होता है, क्या इसका एग्जाम है, क्या प्रोसेस है, कैसे बना जाता है, तो इसके लिए आप लोग इस चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर कर दीजिएगा, ताकि मैं जो इस प्रकार का वीडियो बनाऊं जो आपके लिए हेल्पफुल हो तो आपको सबसे पहले पता चले। तो दोस्तों अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करके जाइएगा। जय हिंद दोस्तों।